अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सभी एकदम ठीक होंगे। तो चलो भाई, अम्मी को जिस काम के लिए बुलाया था वो काम शुरू हो चुका है। इम्पोर्ट करके बुलाया गया भाई, बड़ा ही खर्चा करके बुलाया गया है अम्मी को। और किस काम के लिए बुलाया गया है वो तो आप लोगों को पता ही है। यार आज तो इतनी तारीफ़ इतनी तारीफ़ हो रही थी ये वाले वीडियो में, अम्मी के खाने की इतनी तारीफ़ हो रही थी। और मैडम ने सिर्फ एक दिन एक सालन बना के खिला दी, वो भी कैसे बनाई आप सबको तो पता ही है। सारा कुछ एक ही में डाल के चढ़ा दी हंडी, बन गया सालन। फिर बाद में मुंह में कैमरे ले जा ले जा के तारीफ़ें करवाई, कैसी बनी कैसी बनी कैसी बनी। भाई बहुत अच्छी बनी थी। रोज़ मुझे तो लगा था कि अब रोज़ अम्मी को खाना बना के खिलाएंगी। अम्मी के नसीब इतने अच्छे कि अम्मी को बेटी के हाथ का खाना नसीब होगा। लेकिन फिर अच्छा हाँ, मैं तो कल की वीडियो में नजमा जो झाड़ू वाली चुड़ैल है उसकी वीडियो में बताना ही भूल गई कि वो झाड़ू वाली चुड़ैल कह रही थी कि मैं और अम्मी ना खाना बना रहे। तो मैं सोची अरे अल्लाह, मतलब मतलब ये है कि अम्मी को जिस काम के लिए बुलाया गया था हंडी हिलाने, तो वो काम इतनी जल्दी शुरू करवा दी इसने, इतनी जल्दी। सिर्फ और सिर्फ दो दिन अम्मी को इज्जत दी, तीसरे दिन अम्मी को लगा दी चमचा हिलाने में। चमचे वालों को तो बड़ा नाम रख रही थी ना, चमचे वालों को कुछ आता नहीं है सिवाय चमचा हिलाने के। तो भाई तुम्हारी अम्मी को तुमने क्यों बुलाया है, चमचा हिलाने ही बुलाया है। और ये देखो वहाँ पे अब्बू को टेंशन हो गया मोटर चलाने का, यहाँ अम्मी लग गई चमचा हिलाने में। बस भाई फिर क्या है, यही लिए तो बुलाई है अम्मी को। और अम्मी के खाने की इतनी तारीफ़, अम्मी को ये आता है मुझे नहीं आता, ये सिर्फ अम्मी ही बना सकती है, ये सिर्फ अम्मी को ही आता है। ऐसे कह कह के अम्मी को चने के झाड़ पे चढ़ा दी और अब अम्मी करेंगी अच्छे से कुकिंग। अच्छा आप लोगों को याद होगा अम्मी आने वाली थी, उसके एक दिन पहले केक बनाने का बाकी है। वो अम्मी आ जाएंगी ना फिर मैं कल बना दूंगी केक, ऐसे कहा था अम्मी के वेलकम का केक। और सऊदी में याद है आप लोगों को कैसे टाल रही थी कह के मदर डे हम लोग स्पेशल मनाएंगे, मैं स्पेशल अम्मी के लिए कुछ करूंगी, मदर डे मनाऊंगी, आज तक के नहीं मनाई। स्पेशल अम्मी के लिए कुछ करना इसको बिल्कुल भी पसंद नहीं है और ना ही तो ये करती है, ये सब टाइम वेस्ट चीज़ें लगती है इसको ना। तो उसी तरह से केक का भी इसने कहा कि मैं अम्मी के लिए केक बनाऊंगी, आज तो मेरा पूरा दिन काम में निकल गया, मैं कल बनाऊंगी। और केक बनाने के लिए तो चलो मैडम के पास में टाइम नहीं था, जबकि अम्मी और नजमा मिलके काम कर रहे थे, तो ये सो रही थी या कस्टमर पे थी पता नहीं, क्योंकि ये कहीं पे भी नज़र नहीं आई। आ, सुबह पाँच बजे से अम्मी अब्बू उठे हुए थे।
नजमा उठी हुई थी और ये लोग सब जने काम में लगे हुए थे, सितारा कहीं नज़र नहीं आई। और जब सितारा की वीडियो में देखा गया तो सितारा ऐसे कह रही है कि सब सो रहे हैं, मैं उठी हूँ और आयत उठ गई है। भाई हमें पता चल गया था कि तू सब सो रहे थे या सब जाग रहे थे, तू उठी थी या कौन उठा था वो तो दिख गया, ठीक है। तो अभी तक के इसको अम्मी के लिए केक बनाने के लिए टाइम नहीं मिला। चलो टाइम तो नहीं मिला, इसके पास पैसे भी नहीं है ना खर्च करने के, एक आधा किलो का केक मंगा के ही अम्मी का welcome कर देती। लेकिन क्या ज़रूरत है, अम्मी तो है, क्या है इसमें, इतनी कौन सी बड़ी बात है, इतना कौन सा कोई बड़ी हस्ती है जिसकी इज्जत करना बहुत ज़रूरी है। ये मैं नहीं कह रही, ये सितारा की सोच है जो हमें दिखती भी है और जो है रियल में इसकी सोच ही ऐसी है। हर एक वो इंसान के लिए ये नाटक करके स्पेशल डे बनाने की या मस्के मारने के लिए कुछ दिखाने की कोशिश करती है, लेकिन अम्मी के लिए आप लोग देखोगे तो कभी ऐसा कुछ नहीं करती है। हाँ, इस वीडियो में टेलर दिखा इनके घर में कि टेलर को लेकर आए हैं अम्मी के, अच्छे अच्छे कपड़े सिलो, फैंसी कपड़े सिलो। भाई तू क्या चाहती है, तू चाहती क्या है, अम्मी को खुद की तरह बनाना चाहती है। और यार मुझे बोलना तो नहीं चाहिए और ना ही मेरा मन था बोलने का, लेकिन जो कमेंट्स आते हैं ना, तो कुछ कमेंट्स फिर मैं इसमें हाईलाइट करके बता रही हूँ कि लोग ये भी कह रहे हैं कि ammi abbu को मतलब ये सब अच्छा नहीं लग रहा है, कैसे लोग छिछोरापना कर रहे हैं, ये कलर अम्मी पे अच्छा लगता है, वो नहीं लगता है, अम्मी के फिटिंग फिटिंग कपड़े ये वो, पता नहीं लोग क्या क्या बातें कर रहे हैं। और उनकी गलती नहीं है यार, जो कमेंट में ये सब लिख रहे हैं ना, उनकी गलती नहीं है, जो दिख रहा है वही बातें कर रही है पब्लिक। तो, तो ये सब करने के लिए इनको शर्म भी नहीं आ रही है कि लोग बातें करेंगे, लोग उंगली उठाएंगे। और इसका सारा क्रेडिट जाता है सितारा को। जिस तरह की अब बातें हो रही है ना ammi abbu के ऊपर, तो इसका क्रेडिट सितारा को जाता है, क्योंकि अगर सऊदी में थे भी और ये सब छिछोरापना चलो करते भी थे, लेकिन पब्लिक को तो नहीं पता था ना। सितारा ने तो अच्छे से हाईलाइट कर दिया कि देखो ammi abbu को कितनी ज़्यादा ऐसा मतलब शो कर रहे हैं जैसे कल ही शादी हुई है इनकी। अरे सितारा बस कर, माँ बाप को कितना बदनाम करेंगी डॉलर कमाने के लिए, लख लानत है तेरे ऊपर। तो मुझे इस बात की भी और हैरत हुई है कि मतलब फारूक की जो वाइफ है नजमा झाड़ू वाली चुड़ैल, वो चली गई, वो चली गई, लेकिन फारूक फिर भी रुक गया। मतलब इनको अपनी घर की, अपनी बेटियों की बिल्कुल फिक्र नहीं है। वो देखो गोंचू, वो जाके वहाँ पे दुबई में बैठा हुआ है और उसका घर फारूक संभाल रहा है और फारूक का घर कोई गैर मर्द संभाल रहा है। मतलब क्या सीन है, ऐसा क्या है सितारा को, ऐसा कौन सा काम है जो इसको फारूक की ज़रूरत पड़ती है और वो झाड़ू वाली चुड़ैल है जो नजमा, उसको भी शर्म नहीं आ रही है कि अपने हस्बैंड को यहाँ वहाँ जो जॉब पे लगा के छोड़ के रखी है और खुद कहाँ पे क्या मुंह काला करते फिर रही है। हाँ, वैसे झाड़ू वाली जो चुड़ैल है ना वो भी जाना तो नहीं चाहती थी वापस, लेकिन जब बातें होती है ना कि जाओ अपनी बेटियों का ध्यान रखो, ये हो रहा है वो हो रहा है, तब जाके इनको थोड़ी सी शर्म आती है और ये अपने घर पे वापस जाते हैं। वरना नजमा का भी कोई इरादा नहीं था वापस जाने का। वो चाहती थी दोनों मियाँ बीवी मिल के शॉर्ट आउट भी लेते रहे और यहाँ पे बैठ के टॉयलेट साफ़ करे और वो जो मेहमानों के बैठने वाला रूम है वहाँ पे भिखारी की तरह सो जाए। इस तरह से उसका प्लान था। लेकिन अब बातें हुई ना तब जाके वो उठ के गई है, जो कि अच्छी बात है, गई है। अपनी बेटियों का ध्यान रख और मुंह काला कम कर खुद भी। खैर दूसरी बात ये है कि ऐसा भी क्या मतलब ऐसा भी क्या ज़रूरी काम है जो इसने अपने भाई को रुका के रखी है। अगर इतना ही काम चोरी है तो एक खाना बनाने के लिए मेड रख लेना, क्योंकि इतना ही तो भिखारन तू है नहीं ना, दुनिया भर के तो तू करोड़ों रुपए कमा रही है। हाँ ये दिखाना होता है ना तुझे कि तू गरीब है, इसके लिए तू काम वाली नहीं रख सकती। वो Dilbar Babar दिखा दिए कि हमने खुद का घर ले लिए, लेकिन ये आज तक के रो रही है मेरा खुद का घर नहीं है। तो क्या तू Dilbar Babar से कम कमा रही है जो तेरा खुद का घर नहीं है? झूठी नंबर वन। इसने अपने वीडियो में ये बोली है कि दो दिन के बाद में भाई आएंगे, ऐसे करके कुछ कह रही थी अपनी भाभी को। तो इसका मतलब है दो दिन के अंदर ये जो खुसरे जैसा इसका भाई है जो हंडी हिलाता है ये चला जाएगा, क्योंकि ना दो दिन के अंदर मुझे लगता है कि साजिद आने वाला है। साजिद आएगा फिर वो बनाएगा ना, खाना बनाएगा, बर्तन धोएगा, कपड़े धोएगा, या हो सकता है कि दामाद को काम करते देख फिर सास को शर्म आएंगी तो फिर सास काम करेंगी। लेकिन पता तो यही चला है कि दो तीन दिन में साजिद उर्फ गोंचू आने वाला है और फिर बाद में ये वापस जाएगा। और जिस तरह से सितारा कल भी बता रही थी कि मेरे हस्बैंड आ जाएंगे फिर भाई चले जाएंगे, आ, मतलब ये है नहीं, इसके लिए फिर मुझे सारा काम संभालना पड़ रहा है ये वो। तो भाई तू ये क्यों जताती है कि साजिद सारा काम संभालता है, क्योंकि साजिद तो है एक नंबर का डफर, एक नंबर का अंगूठा छाप है वो। काम तो सारे तू उसके रहते भी खुद ही करती है, जैसे बैंक के काम, लिखने के और चैनल को लेके जो काम है और कम्युनिटियाँ डालना, ये सारा कुछ तू खुद ही करती है। लेकिन साजिद का नाम है ना, साजिद को क्रेडिट भी तो देनी होती है, वरना फिर समझ में कैसे आएगा पब्लिक को ये झूठी बात है कि साजिद तेरी बहुत ज़्यादा ज़रूरी ज़रूरत है, है ना। वैसे एक चीज़ से बड़ी ही मतलब टाइम बाद जान छूटी थी जब ये सऊदी से आई थी और नाटक कर रही थी कि उम्र करके आई हूँ, उम्र करके आई हूँ बोल के जो इसने नाटक रचाया था और रोज़ मुजरे वाली बन के घूमती रहती थी, उससे जान छूटी थी। लेकिन कल फिर से इसके आंग में ना उम्रा और जान आ गई थी, फिर से ये मुजरे वाली बन गई थी। फिर से ये बार बार मतलब ये जताने की कोशिश कर रही थी कि सब्सक्राइबर आए थे, फूल लाए थे, ये किए थे, वो किए थे। हाँ भाई, तू जो अंदर से है ना वही तो तेरा उठ उठ के बाहर आएगा, मुजरे वाली है ना। खैर अम्मा ये तो थोड़ी सी उम्मीद जागी है, जैसे अम्मा हर जगह पे नमाज़ पढ़ती नज़र आती है माशाल्लाह से। पार्क में जाते हैं वहाँ भी अम्मी नमाज़ पढ़ रही होती है, अम्मी घर में भी नमाज़ पढ़ रही होती है। तो उम्मीद तो बहुत सारी जागी थी जिसके ऊपर बहुत अच्छे से पानी फिर गया है। लेकिन फिर भी हम आगे उम्मीद रखते हैं कि हो सकता है अम्मा अपनी बेटी को भी ये सब तालीम दे और कहे कि बेटा नमाज़ शुरू कर दो, तुमने तो चैलेंज लिया था बेटा, अब तुम दिखाई नहीं दे रही हो, है ना। चैलेंज का क्या हुआ सितारा? नमाज के लिए जो तुमने चैलेंज लिया था वो चैलेंज ख़त्म हो गया, और चैनल चलाने वाला चैलेंज तुमने एक दिन के लिए भी नहीं छोड़ा। ये चैलेंज लिया था तुमने, Dilbar ने, Babar ने, तीनों के ने चैनल पे ना, तीनों के वीडियोस में कहीं पे भी वो चैलेंज पूरा करता हुआ तुम लोग नहीं नजर आ रहे, क्या हो गया? सही बात है ना, नमाज के चैलेंज से कौन सा तुझे डॉलर मिलने वाले हैं, तो वो चैलेंज क्यों पूरा करेंगी? और चैनल चलाना, वीडियो डालना पूरा साल, उससे तो तुझे डॉलर मिलेंगे ना, तो वो चैलेंज पूरा करना तो बनता है। नमाज के चैलेंज से कौन से तुझे डॉलर मिलेंगे, तो वो चैलेंज तूने नहीं भी पूरा की तो तेरे लिए तो चलेगा ना। बड़ी ही घटिया औरत है तू। अच्छा ये देखो ना कि लोगों के घर का माहौल क्या है, इन लोगों ने मतलब बिल्ली को कह रही है कि इसको सुकून नहीं है, ये घर में नहीं टिकती, ये वो बला बला दुनिया भर की बातें कर रही है। मतलब इसको पता ही नहीं था कि इनके घर में से एक मेंबर घर छोड़ के भाग चुका है, इनसे तरह इनसे कंठाला करके घर छोड़ के एक मेंबर भाग चुका है, वो इनको पता ही नहीं था, ठीक है। अब वो पड़ोसी के घर में जाके इनकी बिल्ली बैठ गई थी। जब फारूक औरत को याद आया कि घर में बिल्ली नहीं है, तब जाके इनको एहसास हुआ कि बिल्ली नहीं। फिर पता चला कि पड़ोसी के घर गई है भाग के, मतलब बिल्ली भी बिगड़ गई। सितारा तेरे साथ रह रह के बिल्ली भी बिगड़ गई, लख लानत है सितारा तेरे ऊपर तो। और कह रही है पता ही नहीं चला कैसे चले गई भाई, तुझे कहाँ से पता चलेगा। जो औरतें घर गृहस्थी वाली होती है, जिनके ध्यान घर में होते हैं ना, उनको ये सब बातें पता चलती है। तू तो बड़ी बिजी, हाँ ये कस्टमर वो कस्टमर, फिर कॉल पे लगे रहना, इसको डराना उसको डराना, है ना, ये सब में लगे रहती है। अब ये डराने वाली कौन सी बात है, तो ये भी मैं आप लोगों के साथ में ज़रूर शेयर करूँगी कि पीठ पीछे बंदी गेम बड़ा अच्छा खेल रही है, क्या खेल रही है मैं वो भी आपको बताऊँगी। अच्छा मैडम का ना सर के दर्द का नाटक फिर से शुरू हो गया कि सर में दर्द है, मम्मी ने ऑयलिंग की, मेडिसिन दी, मैं दो घंटा सो के भी उठ गई। मतलब सोच रहे हो ना, सर का दर्द, फिर ब्लू नाइटी में पिक्चरें आना, वीडियोस आना, और वो गंदी गंदी जगहों पे गंदे गंदे इशारे करना। जब जब इसके सर में दर्द होता है ना तो ऐसा कोई कांड सामने आता है। और अब क्या ही कहूँ ना। और कह रही क्या है पता है कि अम्मी के आने की खुशी में सर के दर्द को इसने इग्नोर किया है, पता नहीं चल रहा है, एनर्जी बहुत है। तो वो हमें पता है बहन, अम्मी के आने की कितनी खुशी है तुझे और कितना गम है, सारा कुछ पता है, ठीक है। तो अम्मी के आने की खुशी और सर का दर्द और एहसास नहीं होना सर के दर्द का, ये सारा कुछ हमें पता है। तो इसके लिए तो तू बेवकूफ़ बिल्कुल भी नहीं बनाना अपनी पब्लिक को। मैडम ने ना आज माँ के प्यार को लेके बहुत लंबा चौड़ा लेक्चर दिया कि खुश नसीब हूँ मैं, मुझे माँ का प्यार मिल रहा है, माँ का प्यार शादी के बाद में माँ के साथ में टाइम स्पेंड करना बहुत कम मिलता है, ये होता है वो होता है। तो हमें पता है बहन तुझे माँ के प्यार की कितनी कदर है, हमें सारा कुछ पता है। बस पब्लिक को जिस तरह से तू बेवकूफ़ बना रही है ना माँ के ऊपर, माँ के कंधे पे बंदूक रख के चला के और बेवकूफ़ बना रही है ना पब्लिक को, तो ये बनाना तो एकदम से बंद कर दे, क्योंकि पब्लिक इतनी बेवकूफ़ नहीं है जितना तू समझती है। हमें सारा कुछ पता है कि तू अम्मी से कितना प्यार करती है और बरकत, इज्जत और जो जो भी तूने अम्मी को लेके बकवास की है ना, हमें सारा कुछ पता है तूने अम्मी को किस यूज़ के लिए बुलाई है, किस काम के लिए बुलाई है और तेरे आगे की प्लानिंग क्या है ना, सारा कुछ पता है। बस थोड़ा थोड़ा करके सारा कुछ बाहर आएंगे। और अपने डॉलर के चक्कर में अम्मी अब्बी अम्मी और अब्बू को ना अलग कर देना तू। जहाँ तलक के मतलब तेरी जो सोच है और तेरी हरकतें दिख रही है ना, उस हिसाब से ना तेरी नीयत तो मुझे यही नज़र आ रही है कि बहुत जल्दी तू अपने अम्मू अम्मी अब्बू को भी अलग करवा देंगी, क्योंकि लोगों के घर तोड़ाने में तो तू माहिर है ना, और लोगों के divorce करवाना, लोगों की फैमिली को तोड़ना, ये सब में तो तू माहिर है और तू करती भी है और तू कर भी लेती है ना ये सब। तो प्लीज़ प्लीज़ ये तो मत कर, कम से कम माँ बाप को तो छोड़ दे यार, तू माँ बाप का भी divorce करवा के छोड़ेंगी। अरे तू ज़िंदगी भर तो माँ को संभालने वाली नहीं है, क्यों उनके रिश्ते के पीछे पड़ी है? लख लानत है तेरे ऊपर, शर्म कर, डूब के मर जा। अपने डॉलर के चक्कर में, अपनी शोहरत के चक्कर में, अपने चैनल के चक्कर में तू इतना गिर रही है, यकीन नहीं होता ना माँ के ऊपर यकीन हो रहा है और ना ही तो तेरे जैसी औलाद के ऊपर यकीन हो रहा है कि तू अपने चक्कर में उन लोगों को अलग करने वाली है। वाह भाई वाह, पता तो चलना चाहिए ना, अम्मी को भी कदर होना चाहिए ना कि सऊदी में जो औलाद थी वो कैसी है और तू कैसी है। तो ये वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना, पसंद आएंगी तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।